हेलो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट shubhendra singh chauhan. आप लोगों का स्वागत करता हूं इस क्लास के अंदर। हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं, क्योंकि बात होने वाली Poshan Abhiyaan के ऊपर, किस तरीके से Poshan Abhiyaan भारत सरकार द्वारा लाया गया और कैसे इसके जरिए कुपोषण को टैकल करने की बात भारत सरकार द्वारा की गई थी, इसके क्या मायने हैं उसके ऊपर बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों इस क्लास को शुरू करते हैं। आप लोग मेरे साथ रोज सुबह आठ बजे द हिंदू के एनालिसिस में जुड़ सकते हैं, रोज सुबह साढ़े ग्यारह बजे स्पेशल क्लास के ऊपर पॉलिटी की क्लास के अंदर जुड़ सकते हैं। इसके अलावा आप एस आर सी टेन और Pathfinder टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हैं। क्लास की सारी अपडेट और पीडीएफ आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों इस क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं भैया ये कुपोषण क्या है, ये मालन्यूट्रिशन क्या है, उसके खतरे क्या है। अगर मैं बात करूं कुपोषण की तो आप खुद सोचो कि यार पोषण क्या होता है। एक रिवर्स इंजीनियरिंग के ऊपर चलते हैं। पोषण क्या होता है? पोषण का मतलब होता है कि आपने कुछ खाना खाया, उसके अंदर कुछ पोषण होता है जो आपके शरीर को लगता है, जिसके कारण से जब आपका पोषण बिल्कुल सही है तो उसके कारण से आपका शरीर हेल्दी होता है। अब जब हेल्दी शरीर है तो आप इस बात को महसूस कर पाओगे, इस बात को फील कर पाओगे कि जब आपका शरीर हेल्दी होता है तो बीमारी को आसानी से टैकल कर सकता है। कुपोषण क्या है? यही पोषण की कमी। जब शरीर के अंदर पोषण की कमी होती है तो हेल्थ कमजोर होती है, और इसी हेल्थ की कमजोरी के कारण कई बार कई सारे बच्चों की मृत्यु हो जाती है, तो कई सारे लोगों के अंदर दिक्कत ये होती है कि मॉर्बिडिटी क्रिएट हो जाती है, जिसके कारण से जो नए इन्फेक्शंस होते हैं उनके खिलाफ शरीर रेजिस्टेंस क्रिएट नहीं कर पाता है, उनसे शरीर लड़ नहीं पाता है। सवाल उठता है कि किसी व्यक्ति में कुपोषण है या नहीं है, ये कैसे पता लगता है? तो भैया मैं बोल रहा हूं कि पोषण है मतलब आप हेल्दी हो, कुपोषण है मतलब हेल्दी नहीं है। तो क्या होता है कि हर व्यक्ति का एक उम्र के अंदर एक वजन होता है, तो उसकी एक हेल्थ होती है, उसकी एक हाइट होती है, वो बीएमआर रेशियो फिक्स होता है। अब क्या होता है कि मान लो कोई व्यक्ति ऐसा है कि उसकी एक उम्र है, उसके अंदर उसका वजन कम है, वजन कम है मतलब क्या है, वो अंडरवेट है, वो पतला है तो वो वेस्टिंग है, और जो नॉर्मल हाइट है उससे वो छोटा है तो वो स्टंटिंग है। और इन तीनों केस के अंदर ही कुपोषण हो सकता है। इसी कारण से हम लोग इस कुपोषण को इन्हीं भाषा के अंदर बात करते हैं। हम लोग बात करते हैं कि भारत के अंदर कुपोषण है क्या, तो भारत के अंदर अगर मैं कुपोषण की बात करूं तो भारत के अंदर स्टंटिंग मतलब छोटी हाइट के लोग 38.4% के आसपास हैं, और भारत के अंदर वेस्टिंग यानी कि वजन कम होना, पतला होना, दुबला होना 21% के आसपास आपको ऐसे भी लोग देखने को मिलेंगे। तो भारत के अंदर अंडरवेट, जो उस उम्र के अंदर वजन होना चाहिए उससे कम वजन वाले लोग आपको 35.7% तक भारत के अंदर आज के समय पे देखने को मिलेंगे। अगर आप बात करेंगे तो ये कुपोषण की जब मैं आपके सामने बात करता हूं तो ये गांव के इलाके के अंदर आपको ज्यादा मिलता है शहरों के मुकाबले। इस कुपोषण से खतरा क्या है, तो उसके एग्जाम्पल के रूप में आप देख लो कि भैया किसी बच्चे का नया नया जन्म होता है ना, तो उस टाइम पे भी उसका एक वजन होता है, किसी का ढाई किलो होता है, किसी का तीन किलो होता है, और कोई ढाई से कम होता है। अगर एक नॉर्मल वेट की बात करूं तो नॉर्मल वेट होता है ढाई किलो, पर कई सारे बच्चों का वजन ढाई किलो से कम होता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की माने तो भारत के अंदर उन्नीस प्रतिशत से ज्यादा लोग आपको देखने को मिलेंगे, बच्चे जो हैं उनका वजन ढाई किलो से कम होता है। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की माने तो जिनका वजन ढाई किलो से कम होता है बचपन के समय उनकी मृत्यु, ऐसे बच्चों के मरने के चांसेस, उनकी मृत्यु होने के चांसेस लगभग 20 गुना के आसपास बढ़ जाते हैं, 20 टाइम्स हो जाते हैं। सवाल उठता है कि भैया भारत के अंदर इतना कुपोषण है, मतलब भारत के अंदर 35, 21, 38% के आसपास ये सारी चीजें देखने को मिल रही है, पर हम तो कहते हैं कि भैया भारत के अंदर हर साल इतना सारा अनाज होता है, हम कहते हैं कि हम लोगों ने रिकॉर्ड तोड़ दिया अनाज के अंदर, तो फिर ये कुपोषण कैसे है? तो चलिए इसके ऊपर बात करते हैं। भैया कुपोषण के कारण क्या है देश के अंदर? तो कुपोषण के कारण को समझ लोगे तो आपको अधिकतर चीजें जो है वो काफी आसान हो जाएगी। अगर मैं कुपोषण के कारण के बारे में आपके सामने बात करूं तो भैया हमारे यहाँ पे अनाज तो बहुत हो रहा है, पर वो अनाज के अंदर अधिकतर अनाज कैसा है? गेहूं, चावल। क्योंकि हमारे यहाँ पे जब ग्रीन रिवॉल्यूशन हुआ तो ग्रीन रिवॉल्यूशन का फोकस कुछ ही कुछ ही प्रकार के अनाज के ऊपर था। जब कुछ ही प्रकार के अनाज के ऊपर था तो हमारे खाने के अंदर वो कुछ अनाज ही रह गया। आप आपके खाने के अंदर देखोगे तो बाजरा वगैरह कहीं ना कहीं मिसिंग है, दाल का प्रोडक्शन कम हुआ, जिसके कारण से एक गरीब घर के अंदर दाल को अफोर्ड करने के पैसे बचे नहीं। जब दाल नहीं बची तो प्रोटीन नहीं मिला, जो बाजरे से न्यूट्रिशन मिलते थे वो न्यूट्रिशन नहीं मिले, तो माल न्यूट्रिशन हो गया साहब। माल न्यूट्रिशन का कारण एक तो हो गया ये प्रकार का ग्रीन रिवॉल्यूशन, एक हो गया मोनोकल्चर। आप देखोगे कि भैया एक ही एक प्रकार का गेहूं उगाते जा रहे हैं। अब आप समझो कि भैया ये जमीन है, जमीन नहीं बड़ी है, जमीन वही है, उसके ऊपर गेहूं जो है वो भी वही है, बट प्रॉब्लम क्या हो रही है, उस जमीन के ऊपर वो जो गेहूं का पौधा है उसके ऊपर पहले के ज्यादा गेहूं लगा दिए पहले के मुकाबले, तो क्या हो गया कि वो जमीन का न्यूट्रिशन नहीं है, जमीन का न्यूट्रिशन तो उतना ही है, पर उसके अंदर से बार बार न्यूट्रिशन वही खींचा जा रहा है, तो वो जो पर अनाज के ऊपर जो न्यूट्रिशन आता है वो कहीं ना कहीं कम है। मतलब शरीर के अंदर क्या होता है भैया, पेट तो भरा हुआ है पर जो पोषण लगना चाहिए वो नहीं है। तो भारत के अंदर कहीं ना कहीं हिडन हंगर है, इस कारण से हमारे फूड पैटर्न चेंज हो गए हो। गरीबी एक बहुत बड़ा कारण है था, देश के अंदर गरीबी भारी मात्रा में बढ़ रही है। अब गेहूं चावल जो सस्ते मिल जाते हैं व्यक्ति वो तो अफोर्ड कर लेता है, पर जो दाल वगैरह महंगी आती है वो अफोर्ड नहीं कर पाता, जिसके कारण से कुपोषण आपको देखने को मिलता है। अरे इतना ही नहीं, कोविड नाइनटीन को समझो भैया, कोविड नाइनटीन जब आया तो कोविड नाइनटीन के दौरान में आपको कई सारी ऐसी कहानियां देखने को मिलेगी कि प्रवासी मजदूरों के बच्चों को चलते चलते उन्होंने पानी पिला पिला के जिंदा रखा, पानी के अंदर बिस्कुट मिला मिला के खिला के जिंदा रखा। अब ऐसा बच्चा जो कि पानी के अंदर बिस्किट खा के जिंदा रह रहा है, तो उसके अंदर क्या हुआ साहब, उसको केवल और केवल पेट भरा है, पर क्या उसको पोषण मिला है? नहीं। ऐसे केस के अंदर कोविड नाइनटीन के अंदर और ज्यादा कुपोषण के बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अरे जेंडर इनइक्वालिटी एक बहुत बड़ा कारण है। आप खुद समझो, जस्ट अभी थोड़ी देर पहले मैंने एग्जांपल दिया कि एक बच्चा ढाई किलो का अगर जन्म होता है, उससे कम का अगर वजन है तो उसके केस में मृत्यु होने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। मतलब जो बच्चा जस्ट पैदा हो रहा है उसके अंदर भी पोषण की कहीं ना कहीं कमी है, उसके अंदर भी कुपोषण है। पर सवाल उठता है कि एक बच्चा जो जस्ट अभी पैदा हुआ है उसमें कुपोषण कैसे होता है? उसके अंदर कुपोषण होना कारण है कि उसकी माता के अंदर कहीं ना कहीं पोषण की कमी थी, उनके अंदर कुपोषण था, या फिर उनकी रिप्रोडक्टिव हेल्थ की कहीं ना कहीं कमजोर थी। अब यहीं पे आपको आ जाता है भैया कि जेंडर इनइक्वालिटी एक बहुत बड़ा कारण है। क्या होता है कि कहीं अपने देश के अंदर गरीबी पहले ही ज्यादा, तो हर परिवार के अंदर, कई सारे परिवारों के अंदर गरीबी है। अब इस गरीब परिवार को इमेजिन करना कि इसके यहाँ पर एक लड़का है और एक लड़की है, ए लड़का है और बी लड़की है। अब क्या होता है कि इनके पास गरीबी है तो रिसोर्सेज की कमी है, गरीबी का मतलब रिसोर्सेज की कमी। अब जितना भी रिसोर्स होता है, क्योंकि सन प्रेफरेंस है तो वो ए को दे देते हैं, बी को मिलता नहीं है। बी को ना मिलने के कारण, महिला को ना मिलने के कारण उसमें कुपोषण होता है। अब जब महिला के अंदर कुपोषण है तो आने वाली जनरेशन में कुपोषण होगा। मतलब आपको जेंडर इक्वालिटी एक बहुत बड़ा कारण देखने को मिलेगा। आपको लग रहा होगा सर परिवार में ऐसा भी होता है, अरे बिल्कुल होता है। आप एक चीज को इमेजिन करो कि यार हमारे देश के अंदर पांच साल के जो बच्चों की डेथ होती है ना, पांच साल से कम के बच्चों की डेथ, जिसे मैं इन्फेंट मोर्टालिटी कहता हूं, हर पांच में से चार ऐसी डेथों के अंदर लड़कियां शामिल है। कारण क्या है? यही जेंडर इनइक्वालिटी। और आप देखेंगे तो एक कारण और है जो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, सफाई की कमी और साफ पानी की कमी। सफाई की कमी होने के कारण आपको देखने को मिलेगा हेल्थ खराब होगी। हेल्थ खराब होने के कारण जब आपकी हेल्थ खराब होती है तो आपका आपका शरीर जो है वो न्यूट्रिशन खाने से नहीं निकाल पाता है, जिसके कारण से माल न्यूट्रिशन देखने को मिलता है। साफ पानी ना होना, सफाई ना होना, ये बहुत बड़े कारण है जिसके जरिए कुपोषण आ सकता है। इसके अलावा रिप्रोडक्टिव हेल्थ, महिलाओं की रिप्रोडक्टिव हेल्थ बेटर ना होने के कारण जब रिप्रोडक्शन होता है और उस दौरान में जब सन का किसी भी बच्चे का जन्म होता है तो बर्थ के टाइम पे उसकी हेल्थ के ऊपर असर पड़ता है, जिसके कारण से भी आपको कुपोषण देखने को मिलता है। मतलब कुपोषण का कोई एक कारण नहीं है। कुपोषण का मतलब ये नहीं है कि हमारे यहाँ पे खाना नहीं मिल रहा है, खाना मिल रहा है पर कहीं ना कहीं पेट भूखा है, पेट भरा हुआ है पर कहीं ना कहीं शरीर भूखा है, न्यूट्रिशन नहीं है। ठीक है, तो उसके मल्टीपल कारण, कोई एक कारण नहीं है। अब जब मल्टीपल कारण है तो क्या करना है साहब? इस मल्टीपल कारणों को टैकल करने के लिए 2017 के अंदर नीति आयोग ने नेशनल न्यूट्रिशन स्ट्रेटेजी निकाली थी, जिसके जरिए कुछ स्ट्रेटेजी बताई गई थी और भारत सरकार को टारगेट दिए गए थे। टारगेट बोला था कि भारत सरकार को ये टारगेट को अपनाना चाहिए, जिसके अंदर भारत सरकार को कहा गया था कि ऐसे बच्चे जिनकी उम्र पांच साल से कम है और वो अंडरवेट के शिकार हैं, आज के समय पे वो 35.7% है, उनको कम करना है 2022 तक और 20.7% तक अंडरवेट को लेके जाना है। टारगेट बेस के ऊपर काम करना है, जिसके अंदर कहा है कि भैया किड्स के अंदर, बच्चों के अंदर जो अनीमिया है आज के समय पे वो 58.4% है, उसको कम करके 19.5% तक लेके जाना है 2022 के अंदर। अनीमिया का प्रिवेलेंस महिलाओं के अंदर बहुत ज्यादा मात्रा में, 53.1% महिला जो है वो अनीमिया की शिकार है, लड़कियां जो है वो अनीमिया की शिकार है। अब ऐसी लड़कियां अगर कहीं बच्चों को जन्म देगी तो उसके अंदर भी वो बच्चे, आने वाली जनरेशन के अंदर भी यही कुपोषण पहुंचेगा, तो इसे भी टैकल करना है, इसे कम करके एक तिहाई तक लेके जाना है, 17.7% तक इसको कर देना है। ऐसा सारा प्लान था। ये था भैया कि मतलब ये टारगेट थे। इसी टारगेट के चलते एक अभियान चलाया गया जिसका नाम था poshan abhiyaan. वर्ष था दो हज़ार 18, जिस दौरान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट के अंदर, राजस्थान के अंदर इंटरनेशनल वुमेन डे के दिन आपको देखने को मिला कि poshan abhiyaan को लॉन्च किया। इस poshan abhiyaan का एम क्या था? देश से जो न्यूट्रिशन की कमी है उसे हटाना, न्यूट्रिशनल स्टेटस बढ़ाना। अब न्यूट्रिशनल स्टेटस किसका बढ़ाया जाएगा? ऑब्वियसली जिसके ऊपर न्यूट्रिशन सबसे ज्यादा इफेक्ट करता है। सबसे पहले बच्चे, जीरो से छह साल के बच्चे, जिनके ऊपर अगर इस उम्र में आपको न्यूट्रिशन अच्छा मिल गया, आपका जीवन भर न्यूट्रिशन की कमी ज्यादा नहीं होगी, ठीक है, उसके चांसेस बहुत हद तक कम हो जाते हैं। इस कारण से सबसे पहले इनको देना। उसके बाद किनको न्यूट्रिशन देना है? उसके बाद न्यूट्रिशन उनको देना है जो बच्चों को जन्म देती है, चाहे वो आने वाले समय में बच्चों को जन्म दे जैसे कि एडोलसेंट गर्ल, चाहे वो कुछ समय बाद यानी कि प्रेग्नेंट वुमन जो बच्चों को जन्म देगी, या फिर आपको लैक्टेटिंग वुमन देखने को मिलेगी वो बच्चों को जन्म देगी। इनका अगर न्यूट्रिशन स्टेटस सुधर गया तो काफी मात्रा के अंदर लॉन्ग टर्म में हमारा न्यूट्रिशन स्टेटस सुधर सकता है। ये टारगेट रखा गया कि इन लोगों का न्यूट्रिशन स्टेटस सुधारना है, जिसके अंदर अलग-अलग मिनिस्ट्री को जोड़ा गया, क्योंकि सीधी सी बात है न्यूट्रिशन माल न्यूट्रिशन क्योंकि एक चीज का कारण नहीं है, एक चीज से नहीं हो रहा है, ये मल्टीपल चीजों से हो रहा है। ये सफाई की कमी से भी हो रहा है, तो ये महिलाओं के अंदर डिस्क्रिमिनेशन करने से भी हो रहा है, ये एग्रीकल्चर की गलत प्रैक्टिस से भी हो रहा है, और कई सारी चीजों से हो रहा है। तो मिनिस्ट्री को अलग-अलग को जोड़ा गया और उनको यहाँ पर काम पे लगाया गया। पर जिसे लॉन्च किया था वो ministry of women and child development है, मतलब ये जो है ये मदर इंडस्ट्री, ये पूरी तरीके से poshan abhiyaan को देखती है, पर काम जो है वो दूसरी मिनिस्ट्री भी आपको करती हुई दिखेगी। इस अभियान के अंदर क्या किया गया, इस अभियान को लॉन्च तो किया गया, पर किया क्या गया, काम क्या किया गया, ऑन ग्राउंड क्या करना है, ओ, ओ, अपन ने विजन देख लिया, ऑन ग्राउंड की बात करते हैं। ऑन ग्राउंड की बात करेंगे तो भैया एक होता है integrated child development scheme. Integrated child development scheme के जरिए क्या होता है कि इन्हों इनका काम है चाइल्ड को इंटीग्रेटेड रूप से डेवलप करना, मतलब उसके न्यूट्रिशन का ध्यान रखना, उसके एजुकेशन का ध्यान रखना, बचपन में कितने टीके लगे कितने नहीं लगे उसका ध्यान रखना, और प्री स्कूल के अंदर बच्चे को शिक्षा मिल रही है कि नहीं, इस सारी चीजों का ध्यान रखना इस स्कीम के अंदर लेके आया गया था, जिसके जरिए आपको देखने को मिलेगा कि भारत सरकार ने उस टाइम पे भी न्यूट्रिशन को टैकल करने की कोशिश की थी, पर कुछ हुआ नहीं। मिड डे मील आपको देखने को मिलेगा सरकार तो बहुत काम कर रही है साहब इस चीज को लेके, पर प्रॉब्लम यह है कि जो सरकार के साथ लोग काम कर रहे हैं क्या वो काम कर रहे हैं? क्योंकि प्रॉब्लम यह है कि मिड डे मील जो होता है उसके अंदर कहा गया है कि गर्म खाना देना है लोगों को, बच्चों को गर्म न्यूट्रिशियस खाना, बट प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि जो लोग खाना देते हैं वो क्या करते हैं, यहाँ पर बिस्किट का पूड़ा देके भेज देते हैं, या फिर ऐसे ही कुछ देके भेज देते हैं, आटा देके भेज देते हैं। जी खाना का बजट कुछ और निकला है और प्रयोग कुछ और ही हुआ, जिसके कारण से आपको देखने को मिलेगा कि मिड डे मील अच्छे से लॉन्च नहीं हुई। अब जब बच्चे के हाथ का खाना खा लिया तो भैया उसके अंदर न्यूट्रिशन कहां से आएगा?
इस कारण से आपको देखने को मिलेगा कि आईसीडीएस ने एक नई टेक्नोलॉजी निकाली थी, ICT technology, ICT based real time monitoring system. इसके जरिए मिड डे मील स्कीम को कितना इंप्लीमेंट किया गया, कैसे इंप्लीमेंट किया गया, इन सारी चीजों के ऊपर नजर रखी जाती है रियल टाइम बेसिस पे। ऐसी टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देना poshan abhiyaan का भाग था। इतना ही नहीं, आप सोचो कि प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम यह है कि कई सारे लोग जो काम करते हैं सरकार के अंदर वो ठीक से काम नहीं कर रहे हैं, और कई सारे लोग ईमानदारी से काम कर रहे हैं। अब क्या होता है कि कुछ लोग ईमानदारी से काम करते हैं तो कुछ लोग बेईमानी से। जो बेईमानी से काम कर रहा है उसके पास पैसे आ रहा है, जो ईमानदारी से काम कर रहा कर रहा है उसके पास कुछ नहीं आ रहा। जिसके कारण से क्या होता है कि जो ईमानदार है उसको लगता है कि यार ऐसे काम करने से मतलब क्या है, मैं ईमानदारी से काम कर रहा हूं, बाकी मेरे को मिल तो कुछ भी नहीं रहा, जिसके कारण से वो भी बेईमान होने लगता है। तो आपको क्या करना है, आपको इंसेंटिव देना है ऐसे लोगों को जो अपने टारगेट को पूरा कर रहे हैं, जिसके कारण से एक तो वो ईमानदार लोग ईमानदार बने रहे, और दूसरा कि भैया मोटिवेशन बना रहा है कि इन टारगेट को पूरा कर रहा है, जिससे क्या मिलेगा, इंसेंटिव मिलेगा। इंसेंटिव किनको देना है, राज्य को देना है, आपको देना है यूनियन टेरिटरी को, आपको देना है आंगनवाड़ी के वर्करों को। इतना ही नहीं, आप देखेंगे कि देश के अंदर अलग अलग स्कीमें चलती है जो कि न्यूट्रिशन को टैकल करती है, कई सारी माताओं के लिए, तो कई सारी बहनों के लिए, तो कई सारी स्वच्छता के लिए, तो कई सारी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। जैसे कि आपको देखने को मिलेगी प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, आपको देखने को मिलेगी जन जननी सुरक्षा योजना, आपको देखने को मिलेगी स्कीम फॉर एडोलेसेंट गर्ल, और आपको स्वच्छ भारत अभियान देखने को मिलेगा जो भी कहीं ना कहीं न्यूट्रिशन को टैकल करता है। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम आपको देखने को मिलेगा, नेशनल हेल्थ मिशन, ये सब डायरेक्टली और इनडायरेक्टली न्यूट्रिशन को टैकल करने की कोशिश करते हैं। तो क्यों ना इन सारी स्कीमों को एक साथ जोड़ा जाए, तो इन सारी स्कीमों को इंटीग्रेट करने की भी यहाँ पर कोशिश की गई थी। इसके अलावा आंगनवाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है, क्योंकि ऑन ग्राउंड काम करने वाले लोग आंगनवाड़ी वर्कर हैं, आईसीडीएस स्कीम के वर्कर हैं, और कई सारे ऐसे ही जो कि बच्चों के डेवलपमेंट के ऊपर काम करते हैं वो वर्कर्स हैं। तो इनको सही करना आवश्यक है, इनके ऊपर नजर रखना आवश्यक है। तो इनके काम के ऊपर भी इंसेंटिव देने की बात की गई है कि भैया आंगनवाड़ी के अंदर अगर नई टेक्नोलॉजी, आईटी बेस्ड टेक्नोलॉजी को, टूल्स को अगर ये लोग एक्सेप्ट करते हैं तो ऐसे केस के अंदर इनको इंसेंटिव देना चाहिए। आईटी बेस्ड टूल से क्या होगा, अरे भैया पहले जो काम रजिस्टर से होता था अब वो कंप्यूटर से होगा, तो ऐसे केस में काम फास्ट हो जाएगा। दूसरा, सर्वेलेंस बेहतर हो जाएगा। ऐसे केस के अंदर सरकार को समझ में आएगा कि कोई सी स्कीम सही तरीके से लागू हो रही है या नहीं हो रही है। इस कारण से यहाँ पर क्या किया गया है, आंगनवाड़ी सिस्टम के अंदर ये सारी चीजें भी की गई है। कॉल सेंटर की बात की गई है, मतलब ग्रीवेंस रिड्रेसल की बात की गई है। मतलब यहां पर आपको सात अलग अलग पिलर देखने को मिलेंगे। इन सात अलग अलग पिलर्स के जरिए हम लोगों ने poshan abhiyaan को चलाया है। इन सात पिलर को ब्रॉडली अगर मैं पांच पिलर के अंदर क्लासीफाई कर दूं, जैसे कि आईसीडीएस द्वारा एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन निकाली गई थी, कॉमन सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन सीएएस।
ये क्या था? सीएएस जो था, क्योंकि आईसीडीएस जो है वो अलग-अलग चीज के ऊपर काम करता है, ये न्यूट्रिशन को बेहतर करने के ऊपर भी काम करता है, तो ये प्री स्कूल के ऊपर भी, ये हेल्थ के ऊपर भी। अब इन सब के अलग-अलग सॉफ्टवेयर बनाने की बजाय उसके लिए एक कॉमन सॉफ्टवेयर बनाया गया था। इस एप्लीकेशन को, इस कॉमन सॉफ्टवेयर को प्रयोग करने की बात की गई। बोला गया कि जैसे न्यूट्रिशन के लिए अलग-अलग चीजों की आवश्यकता है तो सबको एक साथ जोड़ा जाए, तो वो कॉमन एप्लीकेशन। साथ में ग्रीवेंस रिड्रेसल को भी यहीं पे जोड़ा गया कि डाटा लो और किसी को अगर तकलीफ आ रही है तो उसको सॉल्व करो। मतलब पहला पॉइंट हो जाता है टेक्नोलॉजी, तो दूसरा पॉइंट हो जाता है कन्वर्जेंस ऑफ प्लान। आप देखेंगे तो भैया अलग-अलग चीजें हैं साहब, अलग-अलग स्कीमें हैं, उन सारी स्कीमों को जोड़ना, उसे क्या कहूंगा मैं, कन्वर्जेंस ऑफ प्लान। तीसरा क्या है, कैपेसिटी को बढ़ाना। किसकी कैपेसिटी को? जो ऑन ग्राउंड काम कर रहे हैं, मतलब कि वो लोग जिन्हें मैं कहता हूं आंगनवाड़ी वर्कर, राज्य, राज्य से लेकर आंगनवाड़ी वर्कर तक सबको शिक्षा देना है कि न्यूट्रिशन कितना इंपॉर्टेंट है। ऐसे केस में वो बेईमानी ना करें। कैपेसिटी बढ़ाना मतलब ज्यादा लोगों को भी इंक्लूड करना और उनके काम करने के तरीकों को भी बेहतर करना, इस चीज को कहा जाता है उनकी कैपेसिटी बढ़ाना। पर आप कुछ भी कर लो साहब, प्रॉब्लम यह है कि जब तक आदमी नहीं सुधरेगा तब तक कुछ नहीं हो सकता। जब तक आदमी के अंदर जागरूकता नहीं आएगी तब तक कुछ नहीं हो सकता। आज भी सरकार के द्वारा गांव के अंदर या कोई भी महिला जो प्रेग्नेंट होती है उसको 6000 रुपए तक दिए जाते हैं ताकि वो अपना पोषण का ध्यान रखे। पर क्या होता है, वो महिला उन पैसे को अपने परिवार के किसी बड़े बूढ़े को दे देती है, उसके बाद वो उसको गलत तरीके से प्रयोग करता है। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि उस बड़े बूढ़े को यह नहीं पता है कि उस महिला को न्यूट्रिशन मिलना कितना इंपॉर्टेंट है, उसको फल फूल मिलना कितना इंपॉर्टेंट है, उसको पोषण मिलना कितना इंपॉर्टेंट है। हमको वो जागरूकता देनी है और उस जागरूकता के लिए जब तक इस स्कीम के अंदर, जब तक इस अभियान के अंदर लोगों को इन्वॉल्व नहीं किया जाएगा, हर अभियान कहीं ना कहीं फेल होगा। तो यहां पर क्या कहा गया साहब, जन आंदोलन किया जाएगा, लोगों के अंदर जागरूकता लेके आई जाएगी, क्योंकि जब लोगों के अंदर जागरूकता आएगी चीजें अपने आप सुधरेगी साहब। इतना ही नहीं, परफॉर्मेंस इंसेंटिव, जो बेहतर करेगा उसको इंसेंटिव दो, इंसेंटिव दोगे तो और बेहतर करने की मांग जो है वो शुरू होगी, जिसके कारण से इस अभियान को लेके आया गया था जिसका नाम था poshan abhiyaan. आप देखेंगे तो भैया सोशल और बिहेवियर अवेयरनेस के लिए पिछले ही महीने सितंबर को मनाया गया था राष्ट्रीय पोषण माह, जिस दौरान में इस महीने के अंदर लोगों के अंदर जागरूकता बनाने का काम किया गया था न्यूट्रिशन को लेके कि न्यूट्रिशन कितना इंपॉर्टेंट है, खासकर की महिलाओं में, खासकर की बच्चियों में, खासकर की छोटे-छोटे बच्चों के अंदर। इस चीज के ऊपर यहाँ पर ध्यान दिया गया था। पर यह सारी चीजें की तो गई हैं, पर इसके कोई टारगेट भी तो होंगे। कब तक करना है? 2050 तक करना है क्या? अभी करना है। और इसके लिए क्या टारगेट थे? टारगेट थे कि हर वर्ष 2% तक हर वर्ष क्या करना है, जो छोटी हाइट है, जो स्टंटिंग है देश के अंदर से, वो कम करना है। हर वर्ष अंडर न्यूट्रिशन 2% तक कम करना है। हर वर्ष अनीमिया 3% तक कम करना है। और हर वर्ष लो बर्थ, बर्थ के दौरान में कम वजन होना, ये भी 2% तक हम लोगों को कम करना है। ये सारी चीज इस दौरान में इस poshan abhiyaan के अंदर की गई थी। हाल ही में जब भारत का बजट आया तो इस बजट के दौरान में जो फाइनेंस मिनिस्टर थी उन्होंने पोषण 2.0 की बात की थी। सितंबर के अंदर इस पोषण 2.0 को जारी किया गया था, जिसके अंदर पोषण वाटिका बनाना और पोषण माह मतलब न्यूट्रिशनल मंथ को लेके आने की बात की गई थी। पोषण वाटिका क्या होता है? पोषण वाटिका ये वो इलाके होते हैं जहां पे डिस्ट्रिक्ट के अंदर कहा जाता है कि भैया आप सही तरीके से खेती करो, वेजिटेबल उगाओ, सब्जियां उगाओ सही तरीके से, मोनोकल्चर या फिर ऐसे मतलब बहुत ज्यादा फर्टिलाइजर वगैरह डाल के नहीं, बल्कि सही तरीके से वहां पर अनाज उगाने की बात, वहां पर सब्जियां उगाने की बात, वहां पर फ्रूट उगाने की बात की गई, ताकि उस फल के अंदर न्यूट्रिशन रहे, उस फल के अंदर पोषण रहे। वो उस चीज के लिए डिस्ट्रिक्ट के अंदर बात की गई थी कि पोषण वाटिका उगाना। इसके अंदर यह भी किया गया था कि इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम के साथ में और आंगनवाड़ी सप्लीमेंट्री, याद रखिएगा सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन प्रोग्राम को भी पोषण के साथ में जोड़ा गया था और इन सबको जोड़ के एक स्कीम बनाई गई थी। ये आपका पोषण 2.0 था। हालांकि भारत सरकार के कई सारे प्रयासों के बावजूद पोषण जो है वो स्कीम बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं हुई, क्योंकि हम लोगों ने अभी तक जो टारगेट रखे हैं वो काफी ज्यादा मात्रा में पूरे नहीं हुए। नीति आयोग की 2020 की एक रिपोर्ट बताती है कि अभी हम लोग काफी ज्यादा पीछे हैं और हम लोगों को यहाँ पर काफी पोषण को ऊपर काफी ज्यादा खतरा खर्चा करने की आवश्यकता है, जिसके बाद पोषण 2.0 भारत के अंदर आया था। पर एक एक्स्ट्रा पॉइंट, एक एक्स्ट्रा पॉइंट, पोषण को अभियान को एक पीएम पोषण स्कीम है उससे कंफ्यूज मत करिएगा। पीएम पोषण स्कीम क्या है? तो ये दो हफ्ते पहले ही प्रधानमंत्री द्वारा या कैबिनेट द्वारा कहूं कि जो मिड डे मील था, मिड डे मील एक समय का खाना जो स्कूलों के अंदर दिया जाता है, उसी मिड डे मील को रीनेम किया गया है पीएम पोषण। पहले एक से आठवीं क्लास तक के बच्चों को खाना मिलता था, तो अब प्री स्कूल को भी यहां पर जोड़ा गया है, जिसे कहा गया है पीएम पोषण स्कीम। तो पीएम पोषण स्कीम और poshan abhiyaan आपस में अलग हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। That's all from my side. आप अगर Unacademy के ऊपर सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो अभी बहुत अच्छे ऑफर चल रहे हैं, आप लोगों के लिए 35% तक का डिस्काउंट चल रहा है कॉम्बो के ऊपर। ये जो 51,000 है, अगर आप कोड लगाएंगे SRC10 तो इसके अंदर भी 10% का डिस्काउंट मिलेगा और इक्यावन हजार रुपए तक में आपको ये प्लस का 1 ईयर का सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। मिनिमम 1 ईयर का तो लेना ही, क्योंकि इतना समय तो लगता है प्रिपरेशन के लिए। पर अगर आपको लगता है कि नहीं मेरे को तो और कम का लेना है, तो 9 मंथ के सब्सक्रिप्शन पे भी 38% तक का डिस्काउंट है, आप लोग यहाँ से भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। ये आपको 45,000 के आसपास पड़ेगा, क्योंकि प्रीलिम्स के हिसाब से ये 9 महीने का सब्सक्रिप्शन निकाला गया है। इतना ही नहीं, अगर आप फेस्टिवल मंथ की बात करें तो मेंस के लिए आपकी प्रिपरेशन को बेहतर बनाने के लिए 3 महीने का भी एक कॉम्बो निकाला गया है, इसके अंदर भी आपको 20% तक का डिस्काउंट मिलेगा। पर याद रखिएगा कोड जो आपको यूज करना है वो है SRC10। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत।